प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में विश्व गुणवत्ता दिवस का पालन। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में आईएसओ सैंतीस हजार एक दो हजार सोलह रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणाली एबीएमएस लेखा परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न। और राउरकेला इस्पात संयंत्र की अंतर्राष्ट्रीय सितारा साइकिल चालक स्वस्ति सिंह ने राष्ट्रीय खेलों के सैंतीसवें संस्करण में परचम लहराया। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में 9 नवंबर 2023 को आयोजित विश्व गुणवत्ता दिवस कार्यक्रम में कार्यपालक निदेशक वर्ग श्री एस आर सूर्यवंशी ने अपने संबोधन में कहा, आइए अपने सर्वश्रेष्ठ को बेहतर बनाएं और गुणवत्ता में विश्व स्तरीय मानक स्थापित करें। कार्यक्रम का आयोजन संयंत्र के मुख्य द्वार के पास स्थित सुंदर शिल्प कोणार्क एनक्लेव के सुरक्षा, गुणवत्ता और पर्यावरण को इंगित करता हुआ सुरम्य परिवेश में किया गया। इस अवसर पर कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री पी के साहू, कार्यपालक निदेशक सामग्री प्रबंधन श्री सोमनाथ त्रिपाठी, कार्यपालक निदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं डॉक्टर बी के होता, कार्यपालक निदेशक खान श्री आलोक वर्मा, कार्यपालक निदेशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया, कई उप महाप्रबंधक, वरिष्ठ अधिकारी, आईसीएस समन्वयक और इस्पात संयंत्र के कर्मचारी उपस्थित थे। RSP कर्मी समूह को गुणवत्ता की संस्कृति को अपनाने के लिए प्रेरित करते हुए श्री सूर्यवंशी ने इस वर्ष के गुणवत्ता दिवस के विषय पर विस्तार से अवलोकन करते हुए कहा, जो कि गुणवत्ता अपनी प्रतिस्पर्धी क्षमता को साकार करना है। उन्होंने कहा, आत्म जागरूकता, कौशल विकास, रणनीतिक योजना, नवाचार, निरंतर सुधार, समय प्रबंधन, समुत्थान, शक्ति विकसित करना, प्रभावी टीम गठन और सहयोगी दृष्टिकोण को बढ़ावा देना किसी की प्रतिस्पर्धी क्षमता को साकार करने में मूलभूत खंड है। सभा को संबोधित करते हुए श्री साहू ने कहा, योजना, संचालन, अनुरक्षण, सामग्री प्रबंधन, अतिरिक्त क्रय, समग्र अनुरक्षण, उपकरण स्वास्थ्य और प्रशिक्षण से लेकर प्रत्येक क्षेत्र में हर पहल में गुणवत्ता अंतर्निहित है। उन्होंने सभी को कार्य के प्रत्येक क्षेत्र में गुणवत्ता लाने के लिए गुणवत्ता प्रबंधन प्रणाली का पालन करने के लिए भी प्रोत्साहित किया। इससे पहले श्री एस आर सूर्यवंशी ने गुणवत्ता ध्वज फहराया। कर्मचारियों को श्री सोमनाथ त्रिपाठी द्वारा ओडिया में, श्री एस आर सूर्यवंशी द्वारा हिंदी में और श्री ए के बहुरिया द्वारा अंग्रेजी में गुणवत्ता शपथ दिलाई गई।
मुख्य महाप्रबंधक सामग्री प्रबंधन श्री पी के साहू ने सभा का स्वागत किया, जबकि महाप्रबंधक बिजनेस एक्सीलेंस श्री अनुबिंद महांती ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया और कार्यक्रम का संचालन किया। इस अवसर को यादगार बनाने के लिए क्यूएमएस पर पत्रक वितरित किए गए और सभी को गुणवत्ता वाले बैच पहनाए गए। कार्यक्रम के दौरान गणमान्यों ने RSP कर्मचारियों के लिए आयोजित निबंध और वाद विवाद प्रतियोगिताओं के विजेताओं को पुरस्कार भी प्रदान किए और निर्णायक मंडली के सदस्यों को सम्मानपूर्वक प्रतीक उपहार भेंट किए गए। उल्लेखनीय है कि नवंबर माह को गुणवत्ता माह के रूप में पालन किया जाता है और माह के दूसरे गुरुवार को विश्व गुणवत्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र में 8 नवंबर 2023 को तीन दिवसीय आईएसओ सैंतीस हजार एक दो हजार सोलह रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणाली एबीएमएस लेखा परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न हुई। मंथन सम्मेलन कक्ष में आयोजित लेखा परीक्षा की समापन बैठक की अध्यक्षता RSP और बोकारो स्टील प्लांट के अतिरिक्त प्रभार सहित निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने की। इस अवसर पर कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री पी के साहू, कार्यपालक निदेशक खान श्री आलोक वर्मा, कार्यपालक निदेशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया, लेखा परीक्षक प्लांट के कई मुख्य महाप्रबंधक और वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। उल्लेखनीय है कि लेखा परीक्षा का संचालन भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस के वरिष्ठ पदाधिकारियों द्वारा किया गया, जिसमें मुख्य लेखा परीक्षक श्री ए के पुरोहित, दो लेखा परीक्षक श्री सुमित कुमार और श्री एम ए जे विनोद शामिल थे। लेखा परीक्षकों ने विभिन्न लेखा परीक्षित विभागों द्वारा प्रणालियों के पालन पर संतुष्टि व्यक्त की। श्री भौमिक ने लेखा परीक्षकों को धन्यवाद दिया और कहा कि RSP अपनी पद्धति में और अधिक पारदर्शिता और ईमानदारी लाने के लिए इस यात्रा को जारी रखेगा। प्रारंभ में महाप्रबंधक प्रभारी सतर्कता एवं एसीवीओ श्री सुब्रत प्रहराज ने नई प्रणाली और SAIL में इसके कार्यान्वयन के महत्व के बारे में जानकारी दी। महाप्रबंधक सतर्कता श्री शौमिक कुमार ने धन्यवाद ज्ञापित किया। लेखा परीक्षा की सुविधा RSP के सतर्कता विभाग द्वारा की गई। विशेष रूप से आईएस और आईएसओ सैंतीस हजार एक दो हजार सोलह रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणालियों के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त मानक है। यह संगठनों को रिश्वतखोरी को रोकने, संभावित जोखिमों का पता लगाने और रिश्वत विरोधी कानूनों और विनियमों का अनुपालन बनाए रखने के लिए प्रभावी उपायों और नियंत्रणों को लागू करने के लिए दिशा निर्देश और आवश्यकताएं प्रदान करता है। गौरतलब है कि SAIL एबीएमएस प्रणाली को लागू करने वाली पहली महारत्न कंपनी है।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र की अंतर्राष्ट्रीय सितारा साइकिलिस्टिक स्वस्ति सिंह ने 8 नवंबर को गोवा में आयोजित राष्ट्रीय खेलों के सैंतीसवें संस्करण में स्वर्ण पदक जीतकर राज्य का नाम रोशन किया है। उन्होंने 75 kilometre mass start road cycling event में स्वर्ण पदक जीता तथा उन्होंने गोवा और दिल्ली में आयोजित ट्रैक रेस में तीन कांस्य पदक भी जीते। स्वस्ति राउरकेला इस्पात संयंत्र के ऑक्सीजन प्लांट में एसओएसटी के रूप में कार्यरत श्री अमर सिंह और श्रीमती उमा देवी की बेटी हैं। साइकिलिंग के क्षेत्र में भारत का उभरता सितारा 2015 में कटक में आयोजित ट्रैक साइकिलिंग स्टेट मीट में अपनी शानदार तकनीकों और बजर बीटर टाइमिंग के साथ सभी के नज़र में आई। इसके बाद उन्होंने 17 साल की उम्र में नई दिल्ली के तालकटोरा वेलोड्रोम में आयोजित पांचवें एशियाई कप ट्रैक साइकिलिंग की जूनियर महिला दो किलोमीटर व्यक्तिगत परस्यूट स्पर्धा में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय स्वर्ण पदक जीता। उन्होंने गुवाहाटी में आयोजित तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में दो स्वर्ण पदक और एक रजत पदक जीता है। उन्होंने 24 से 28 दिसंबर 2021 तक जयपुर में आयोजित तिहत्तरवीं senior national track cycling championship के महिला सीनियर वर्ग में 3000 मीटर व्यक्तिगत परस्यूट इवेंट में रजत पदक और 200 मीटर स्प्रिंट इवेंट में कांस्य पदक जीता। उन्होंने दिसंबर 2022 में गुवाहाटी में आयोजित चौहत्तरवीं senior national track cycling championship की एलिट महिला ऑमनियम और रेस और तीन किलोमीटर व्यक्तिगत परस्यूट स्पर्धा में एक स्वर्ण और एक रजत पदक जीता। अक्टूबर 2022 में दिल्ली में आयोजित 36वें राष्ट्रीय खेलों में स्वस्थ महिलाओं की ओमनियम रेस में रजत पदक जीतने में सफल रहीं। उन्होंने 3 जनवरी 2023 को महाराष्ट्र के शिरडी में 27वीं नेशनल रोड साइकिलिंग चैंपियनशिप की महिला एलीट 90 किलोमीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। उन्हें दिसंबर 2022 में प्रतिष्ठित एकलव्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। साइकिलिंग सितारा ने अब तक 20 से अधिक राष्ट्रीय पदक और चार अंतर्राष्ट्रीय पदक जीते हैं। उल्लेखनीय है कि स्वस्ति ने राउरकेला के बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में RSP के साइकिलिंग कोच श्री सुशील दास की निगरानी में साइकिलिंग की बारीकियों को सीखा है। RSP द्वारा तैयार किया गया यह होनहार साइकिल चालक क्षेत्रीय राज्य के साथ साथ देश के लिए और अधिक गौरव हासिल करने के लिए तत्पर है। और इसी के साथ हम आज के हिंदी समाचार को यहीं विराम देते हैं। नमस्कार।